हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। ठीक, आज के इस बेहतरीन वीडियो में आप सभी को हम बताने वाले हैं कक्षा बारह जीव विज्ञान का एक महत्वपूर्ण पेपर, जो कि हर आपके बोर्ड पेपर में किस तरीके से पेपर आएगा और किस तरीके से आपको अनुभव करना है कि आप पेपर को किस तरीके से कितने कम समय में हल कर पाएंगे। ठीक, तो आप पूरा वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और प्लीज चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक, आपके पूर्णांक सत्तर नंबर का रहेगा, तीन घंटे पंद्रह मिनट आपको पढ़ने के लिए पेपर मिलेगा। ठीक, पंद्रह मिनट आपको पढ़ने के लिए, तीन घंटे आपको पूरी तरीके से पेपर को हल करना है। ठीक, तो सबसे पहले यहाँ से क्वेश्चन है कि सही विकल्प को चुनकर अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए। ठीक, तो पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा भाग पुष्प ज-, नर जनन अंग का प्रतिनिधित्व करता है। ठीक, यहाँ से आपको चार विकल्प दिए गए हैं, जो आपको सही लगता है उसे ही कर दीजिएगा। ठीक, मनुष्य में संतान का लिंग निर्धारित होता है किसके द्वारा होता है? माँ के लिंग गुणसूत्र द्वारा या फिर अंडाणु के मात्र से। ठीक, इसको क्या करना है आपको देख लेना है। एक नंबर का क्वेश्चन है तो एक ही विकल्प सही होगा उसे ही कर दीजिएगा। ठीक, जेनेटिक इंजीनियरिंग का उपयोग होता है किसमें होता है? चिकित्सा में या कृषि में या फिर इन दोनों में या किसी में नहीं भी। ठीक, इसे भी ध्यान से देखकर कर दीजिएगा। एक नंबर का क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से, से किस भारत, किस भारत में जैव विविधता का तत्व स्थल समझा जाता है? ठीक, चार विकल्प दिए गए हैं, चारों में से आपको करना है तो एक नंबर आपके मिल जाएंगे। मतलब कि चारों में से जो सही होगा उसे ही टिक करके अपने अभ्यास पुस्तक का में लिख दीजिएगा। अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, मतलब कि कहने का अर्थ एक नंबर का क्वेश्चन है। ठीक, क्वेश्चन को पढ़िएगा ध्यान से और आप टाइम रहते अभी तैयार कर लीजिएगा कि आपके बोर्ड पेपर में किस तरीके का पेपर आएगा। अति लघु उत्तरीय प्रश्न है कि क्लाइनफेल्टर एवं टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है। ठीक, एक नंबर का है, सिर्फ आपको एक लाइन में लिखना है, आप पूरी तरीके से एक नंबर पा जाएंगे। ठीक, नर जन्म कोशिकाएं किस विभाजन द्वारा शुक्राणु का निर्माण करती हैं। ठीक, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन आप ध्यान से पढ़िएगा। ठीक, फिर उसके बाद करिएगा। ठीक, ग नंबर में है कि पराग कण मृत्यु कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या क्या होती है। ठीक, एक नंबर का क्वेश्चन है। ठीक, घ नंबर में है कि उस एंजाइम का नाम लिखिए जो डीएनए अणु को घड़ों, घड़ों में तोड़ देता है, खंडों में क्या कर देता है, तोड़ देता है। सॉरी, आप ध्यान से देख लीजिएगा क्वेश्चन। ठीक, अब अंग नंबर में है कि समष्टि में परिकल्पनिक पिरामिड किस प्रकार के होते हैं। ठीक, एक नंबर का क्वेश्चन है, इसे भी ध्यान दीजिएगा। तीसरा है कि लघु उत्तरीय प्रश्न, प्रश्न नंबर एक, पक्षियों में लिंग निर्धारण को स्पष्ट कीजिए। ठीक, खा नंबर में है वाटसन तथा क्रिक द्वारा प्रस्तुत डीएनए के द्विकुंडलिक मॉडल का स्वस्थ नामांकित चित्र बनाइए। दो नंबर का क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, तैयार कर लीजिएगा। प्रतिरक्षा क्या है, दो नंबर का क्वेश्चन है। ठीक, घ नंबर में है कि आर आर्किड पौधा आम के पेड़ की शाखा पर उग रहा है। ठीक, आर्किड और आम के पेड़ के बीच की पारस्परिक क्रियाओं को आप कैसे स्पष्ट करेंगे? ठीक, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन और ध्यान से हल कीजिएगा। ठीक, अंगा नंबर में है कि एक स्थलीय परितंत्र के अपघट्ट चक्र का आरेखीय निरूपण कीजिए। ठीक, आरेखीय क्या करना है? निरूपण करना है। ध्यान दीजिएगा भैया, आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न है तो दो नंबर के क्वेश्चन है तो इन्हें जरूर ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर चार में है कि लघु उत्तरीय प्रश्न दूसरा है, ठीक, जो कि आपके तीन नंबर का क्वेश्चन है। का नंबर में है कि लघु बीजाणु धनी धनी तथा गुरु बीजाणु धानी के बीच कोई तीन अंतर स्पष्ट कीजिए। तीन नंबर का क्वेश्चन है। ख नंबर में हमारे समाज में लड़कियां पैदा होने पर दोष केवल महिलाओं को दिया जाता है, बताइए कि क्या सही है कि नहीं है। ठीक, तीन नंबर का क्वेश्चन है। ठीक, इसको आपको कितने कम से कम आपको साठ से सत्तर शब्दों में, अस्सी शब्दों में लिखना है, तब आपके तीन नंबर मिलने वाले। ठीक, ग नंबर में है एक संकर क्रॉस का उदाहरण दे लेते हुए मेंडल के प्रभावित नियम की व्याख्या कीजिए। ठीक, तीन नंबर का क्वेश्चन है। घ नंबर में डीएनए कुंडलिनी की कौन सी विशेषताओं ने वाटसन व क्रिक को डीएन डीएनए प्रतिक्रिया के सेमी कंजर्वेटिव रूप को काल्पनिक करने में सहयोग किया है, इसकी व्याख्या करना है। ठीक, तीन नंबर का क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, ध्यान से करिएगा ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। ठीक, पांच का का नंबर में है कि मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र का स्वस्थ एवं नामांकित चित्र बनाइए। ठीक, अंगा नम, खा नंबर में है कि पांच का का था, तीन नंबर का क्वेश्चन है। ठीक, आपको सही से क्या करना है, नामांकित चित्र बना देना है, आपके तीन नंबर मिल जाएंगे। ठीक, खा नंबर में है कि जैविक जीव विज्ञान के अध्ययन में ने संक्रमण रोग को नियंत्रित करने में किस प्रकार हमारी सहायता की है। ठीक, तीन नंबर का क्वेश्चन है भैया, ध्यान दीजिएगा, तीन नंबर के आपके क्वेश्चन है तो आपको कितने शब्दों में लिखना है, कम से कम आपको अस्सी नब्बे शब्दों में लिखना है, तभी आपके तीन नंबर मिलने वाले हैं। ग नंबर में है कि जैव उर्वरक किस प्रकार की मृदा की उर्वरता को बढ़ाता है, तीन नंबर का क्वेश्चन है। घ नंबर में है कि बाइक्योलियोरिस क्या है, ठीक, ध्यान से थोड़ा पढ़ लीजिएगा। ठीक, बाय मिस्टेक कोई दिक्कत नहीं है, आपको पेपर दिख रहा है सामने, आप ध्यान से देख लीजिएगा। ठीक, छह नंबर में निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए, निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखना है, आपके अभी तीन नंबर का क्वेश्चन है। ठीक, ध्यान देकर आपको करना है तभी आपके तीन नंबर मिलने वाले हैं। ठीक, पीसीआर क्या होता है, प्रतिबंध एंजाइम क्या होता है, टिप्पणी लिखना है, कम से कम आपके एक से डेढ़ दो पेज तक लिखना है, तभी टिप्पणी पूरी तरीके से होगी, ताकि आपको तभी कम से कम एक सौ से डेढ़ सौ बीच के शब्द होने जरूरी हैं। ठीक, खा नंबर में है जैविक प्रौद्योगिकी कृषि क्षेत्र में क्या उपयोगी है। ठीक, ध्यान दीजिएगा, तीन नंबर का क्वेश्चन है। परजीवी तंत्र से आप क्या समझते हैं, कोई उदाहरण दीजिए। तीन नंबर का क्वेश्चन है, ठीक, ध्यान से करिएगा। घ नंबर में है कि निम्नलिखित में से अंतर स्पष्ट कीजिए। दोनों में से आपको क्या करना है, दोनों करना है और अंतर स्पष्ट करना है। ठीक, उत्पादन और अपघट में अंतर स्पष्ट करना है, परजीविता एवं सहभोजिता में अंतर स्पष्ट करना है। ठीक, ध्यान जरूर दीजिएगा भैया। ठीक, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न क्या होते हैं, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपके पाँच नंबर के क्वेश्चन होते हैं। ठीक, कम से कम आपको डेढ़ सौ से दो सौ शब्द लिखना होता है। ठीक, सातवां है कि मनुष्य के नर जनन तंत्र का संचित्र वर्णन कीजिए, इसमें शुक्राणु कहाँ संचित होते हैं। ठीक, जनतंत्र का संचित्र वर्णन करना है, पूरी तरीके से उनका वो चित्र बनाना है, चित्र बनाने के बाद आपको दर्शाना है कहाँ पर क्या होता है। ठीक, अथवा में करके दिया गया है, यदि आपको नहीं समझ में आता है अथवा में आप कर दीजिएगा, पुष्पी पादपों में लघु बीजाणु जनन का संचित वर्णन कीजिए। पाँच नंबर का क्वेश्चन है, ध्यान जरूर दीजिएगा। ठीक, आठ नंबर में अनुवांशिक कूट क्या होता है, इसकी मुख्य विशेषताओं का वर्णन कीजिए। पाँच नंबर का क्वेश्चन है भैया। ठीक, अथवा में करके दिया गया है, देखिए ध्यान ये जरूर देना है कि आपको अथवा में जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक, उनमें से जो आपको एक आता है उसे ही करिएगा, दोनों कर देते हैं तो आपके नंबर कट जाएँगे। ठीक, ध्यान ये जरूर देना है। जैविक विकास किसे कहते हैं, भूवैज्ञानिक कालों में होकर पादपों के विकास का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। आपके ये भी पाँच नंबर के क्वेश्चन है। ठीक, इस तरीके से करके आपके क्वेश्चन आते हैं बोर्ड पेपर में। ठीक, तो ध्यान जरूर दीजिएगा, इन्हें क्वेश्चन को जरूर तैयार कर लीजिएगा। ठीक, और प्रैक्टिस सेट आप बार बार हल जरूर करिएगा कि कितने प्रैक्टिस सेट आप हल कर सकते हैं कितने कम समय में, ताकि आपके बोर्ड पेपर में कम समय भी जो मिलता है, ठीक, उस कम समय में आप कितना हल करके अच्छे से कर सकते हैं। ठीक, पादपों में जाति विविधता तथा 22% जंतुओं में 72% की अपेक्षा बहुत कम है, क्या कारण है, जंतुओं में अधिक विविधता मिलती है। ठीक, अथवा में करके दिया गया है किसी भौगोलिक क्षेत्र में जाति क्षति की मुख्य कारण क्या है। ठीक, इस तरीके के क्वेश्चन आपके बोर्ड पेपर में आएँगे तो आप आसान तरीके से प्रैक्टिस सेट हल कर लीजिएगा। ठीक, ताकि आपको बोर्ड पेपर में कहीं भी किसी प्रकार की दिक्कतें ना हो। उम्मीद है कि आपको पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा। वीडियो भी पसंद आई होगी तो एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और दोस्तों तक शेयर करना जरूर न भूलिएगा। ठीक, ताकि आपके दोस्त यार भी समझ जाएँ कि किस तरीके से बोर्ड पेपर में पेपर आएगा और किस तरीके से हमें हल करना है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। ठीक, मिलते हैं और किसी मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, good bye, जय हिंद।